Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड JVVNL की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ये फ्रेंड्स आपकी राजस्थान बिजली विभाग में टेक्निकल हेल्पर की 1512 पोस्ट के लिए आपसे ऑनलाइन आवेदन इनवाइट किए गए हैं, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर 9 फरवरी से 28 फरवरी तक। ऑल इंडिया कैंडिडेट एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। आपकी जो एज लिमिट है, वैकेंसीज की जो डिटेल है वो आपको फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। टेन प्लस में आईटीआई रिलेवेंट ट्रेड में आपका पास आउट होना ज़रूरी रहेगा। बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर इस वीडियो में कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, इसकी प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है, recruitment in state power distribution companies on the post of technical helper three. और यहाँ पर देखिए आपको इंपॉर्टेंट डेट बताई गई है, साथ में आपको हेल्पलाइन नंबर यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलता है, साथ में लॉगिन का एक ऑप्शन मिलता है और एडवर्टाइजमेंट भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, क्योंकि यहाँ पर आप रजिस्टर करेंगे और उसके बाद ही आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले आपसे पूछा गया है नेम ऑफ the post, तो आपको पोस्ट का नाम यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद आपको देना है आपका नाम, तो आपका जो भी नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देना है यहाँ पर आपका फादर नेम या फिर आपका हस्बैंड नेम आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। आपका मदर नेम आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। आपका जेंडर क्या है वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका जो डीओबी है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ है, वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका एज क्राइटेरिया एक एक दो हज़ार तेईस को काउंट होकर आ जाएगा। आपकी नेशनलिटी सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आप डोमिसाइल आपका अगर राजस्थान है तो यस कर सकते हैं और नहीं है तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं, इस कंडीशन में सिर्फ आप जनरल से ही अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद फैमिली की इनकम ढाई लाख से कम है, ज़्यादा है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप राजस्थान के निवासी हैं तो आप यस करेंगे। अब यहाँ पर पूछा गया है टीएसपी एरिया, अगर आप टीएसपी एरिया से बिलोंग करते हैं तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर यस करना है। टीएसपी एरिया आपके बैकवर्ड इलाका है, मतलब पिछड़े इलाके हैं। अगर आपको पता नहीं है कि आप टीएसपी एरिया से बिलोंग करते हैं नहीं करते हैं तो टीएसपी एरिया का सर्टिफिकेट होता है और जो टीएसपी एरिया में जो डिस्ट्रिक्ट आते हैं उसकी लिस्ट आपको गूगल पर मिल जाएगी, तो वो आप चेक कर सकते हैं। अगर आप नॉन टीएसपी एरिया कैंडिडेट हैं तो आप सिंपली नो करेंगे। इसके बाद अगर आप सहरिया कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो यस या नो कर सकते हैं। आपका डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपका जो डिस्ट्रिक्ट है, अगर आप मान लीजिए टीएसपी एरिया में यस करते हैं तो आपको देखिए यहाँ पर कुछ ही डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेंगे जो कि फ्रेंड्स टीएसपी एरिया में आते हैं, तो आप यहाँ पर भी चेक कर सकते हैं। और अगर आप टीएसपी एरिया में नहीं आते हैं तो आप इन पर सिंपली नो कर देंगे और उसके बाद आपके जो अदर स्टेट है या जो आपके जो अदर डिस्ट्रिक्ट है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे।
आपकी कैटेगरी कौन सी है वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, general, SC, ST, BC, MBC, EWS, आप यहाँ से उस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। जो भी कैटेगरी आप सेलेक्ट करते हैं उसका certificate number, certificate issue date आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए गए हैं जो कि आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। तो आपके अकॉर्डिंग आपकी जो भी कैटेगरी है उसका सर्टिफिकेट नंबर क्या है और वो कब इशू हुआ है इसकी जानकारी आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। तो ध्यान से यहाँ पर जो भी जानकारी आपसे मांगी गई है वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी फैमिली इनकम जो है ढाई लाख से कम है या ज़्यादा है वो आप यहाँ बता सकते हैं। इसके बाद आपको प्रेफरेंस देनी है, आप इनमें से किस कंपनी में पहले प्रेफरेंस देना चाहते हैं वो आप यहाँ दे सकते हैं। पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं। Type of disability, percentage of disability आपको सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद है आपका स्पोर्ट्स पर्सन कैटेगरी, अगर आप इसमें यस करते हैं तो आप यस कर सकते हैं, नहीं तो नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन है तो एक्स सर्विसमैन टाइप आपका क्या है, पीरियड ऑफ सर्विस आपकी ईयर में कितनी रही है वो आपको बताना होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स पाकिस्तान के शुरू 1971 इंडो पाक वार था, उससे फ्रेंड्स आप रिपीटेड हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। एक्स प्रिजनर है या फिर इसके अलावा यहाँ पर फ्रेंड्स आप रिटायर्ड है या फिर रेंडर्ड है एनसीसी से तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा आपने कभी अप्रेंटिसशिप की है यहाँ पर निगम से तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो रिलेवेंट टेक्निकल जॉब है जैसे डेली रेटेड वर्क चार्जेस में या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आप यहाँ पर वर्क करते हैं तो यस या नो कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। नंबर ऑफ चिल्ड्रन कितने हैं आपके तो वो आपको यहाँ बताने होंगे, वो आप यहाँ बता सकते हैं, नहीं है तो आप जीरो एंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है number of children born on और आफ्टर, इस तारीख के बाद कितने बच्चे पैदा हुए हैं तो आप उसकी जानकारी भी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद है आपका आधार कार्ड नंबर, तो 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर, आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आपको देना है। आपकी, आपकी जो एक्टिव मेल आईडी है वो आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। एग्जाम सेंटर आपको चॉइस करना है तो आप यहाँ पर जो आपको एग्जाम सेंटर की लिस्ट दी गई है इनमें से ही आपको एग्जाम सेंटर चूज करने होंगे। तो बेसिक जानकारी है जो कि अभी तक आपने यहाँ पर फिल की होगी। इसके बाद आएगा आपका कम्युनिकेशन डिटेल सेक्शन। यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है, कॉरेस्पॉन्डेंस और एक है आपका परमानेंट। कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस होता है आपका प्रेजेंट का एड्रेस और ये है आपका परमानेंट। तो आपके अकॉर्डिंग अगर आपका दोनों सेम है तो आप दोनों में सेम एंट्री कर सकते हैं, दोनों अलग अलग हैं तो आप अलग अलग एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो एड्रेस है वो आपको दो भागों में डिवाइड कर लिखना है अगर आपका छोटा एड्रेस है उस कंडीशन में। इसके बाद नीचे आपको मिलता है सिटी टाउन, तो आप यहाँ पर उसकी जानकारी देंगे। आपका डिस्ट्रिक्ट की जानकारी आपको देनी है, आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं, आपका नियरेस्ट पुलिस स्टेशन कौन सा है। इसके बाद आपका जो पिन कोड है वो क्या है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। अभी दोनों सेम है तो आप सेम एंट्री कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके क्वालिफिकेशन का। तो सबसे पहले सेकेंडरी की डिटेल आपको फिल करनी है, मतलब टेंथ की। तो आपको यहाँ पर देना है आपके इंस्टीट्यूशन या बोर्ड का नाम और आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा।
आईटीआई फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देनी है या उसके इक्विवेलेंट कैंडिडेट अपीयरिंग इन 2022 फॉर आईटीआई या इक्विवेलेंट कैन सेलेक्ट 2022। तो अगर आप यहाँ पर अपीयरिंग है तो आपको यहाँ पर 2022 ही सेलेक्ट करना होगा। सबसे पहले ये एनसीवीटी अप्रूव्ड है, एससीवीटी अप्रूव्ड है या एनएसी है, या फिर फ्रेंड्स यहाँ पर सर्टिफिकेट डिप्लोमा आपको मिला है एयरफोर्स, नेवी या आर्मी से, वो आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद discipline electrician, lineman, SBA, wireman या पावर इलेक्ट्रीशियन, इनमें से ही कोई एक आपको सेलेक्ट करना होगा। और यहाँ पर अब आपको आपका जो पासिंग ईयर है वो आपको सेलेक्ट करना है। ये ध्यान रखिएगा, अगर आपका अपीयरिंग है तो आप 2022 ही यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका आता है अदर का। कोई अदर जानकारी आप देना चाहें क्वालिफिकेशन की वो आप दे सकते हैं। आपको देवनागरी स्क्रिप्ट ने राजस्थानी कल्चर की नॉलेज है या नहीं है तो आप यहाँ पर यस करेंगे ही। इसके बाद आप यहाँ से इसे डिक्लेयर करेंगे और डिक्लेयर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके प्रीव्यू का, आप यहाँ से प्रीव्यू को चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जब आप प्रीव्यू को चेक करते हैं तो उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको डिक्लेरेशन का एक ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ से डिक्लेयर करेंगे और ध्यान से चेक कर लें। अगर आपको लगता है कोई गलती है तो आप एडिट कर लें, अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो ही आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे, क्योंकि सबमिट के बाद आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आता है आपके फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड का। तो यहाँ पर देखिए आपको आपकी रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ यहाँ पर अपलोड करनी है, सिग्नेचर अपलोड करना है। जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे तो आपको यहाँ पर ब्राउज का एक ऑप्शन दिया गया है, आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स फाइल को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर अपलोड कर देंगे, आपको प्रीव्यू मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको आपका जो हैंड एंड डिक्लेरेशन है ये अपलोड करना है। आई के बाद आपको नाम लिखना है और इसके बाद आपको सेम एड्रेस आपको वाइट पेपर पर लिखकर यहाँ पर इसको अपलोड करना होगा। तो इसका जो फॉर्मेट है फ्रेंड्स वो भी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर मिल जाएगा, वहां पर जाकर भी आप चेक कर सकते हैं, या फिर आप यहां पर भी अपने नाम को सिर्फ लिखेंगे और उसके बाद सेम आप इसके व्हाइट पेपर पर लिखकर यहाँ पर अपलोड कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है देखिए कैप्चा कोड, तो आपको जो भी कैप्चा कोड यहाँ पर दिया गया है ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलेगा आपके पेमेंट का। अब पेमेंट आपको करना है तो पेमेंट करने के लिए आपको पे नाउ का एक ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं। चाहे तो आप वॉलेट से पेमेंट कर सकते हैं, कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, ईएमआई का ऑप्शन भी है, तो ये आप ऑप्शन यूज़ ना करें। मेनली आपको नेट बैंकिंग और कार्ड का ही ऑप्शन, इन दो में ही आपको पेमेंट करना होगा। आप चाहे तो यूपीआई से भी कर सकते हैं, बाकी कार्ड और नेट बैंकिंग से करेंगे तो आपका पेमेंट यहाँ पर जल्दी वेरीफाई हो जाएगा। तो आपको उस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और उसके बाद अपने पेमेंट को कंफर्म कर लेना है। तो फ्रेंड्स अगर आप बाद में भी पेमेंट करना चाहें या बाद में वेरीफाई करना चाहें तो registration number, date of birth और एक कैप्चा कोड डालकर आप यहां से लॉगिन कर सकते हैं, जिससे फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो भी यहां पर फॉर्म का प्रिंट आउट है वो निकालकर अपने पास आप रख पाएंगे फ्यूचर यूज़ के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की JVVNL का टेक्निकल हेल्पर का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.